नमस्कार में उप्रिया आज है 18 सितंबर खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर बिहार में जल्धी इन सरकारी पदों पर निकलेगी 20,000 से अधिक भाती सालम की बेटी मम्ता समेत बिहार के दो छात्रों का हुआ राश्ट्रिय पुरसकार के लिए जए इतिहास के बारे में जानने के लिए नहीं लगाने होंगे अलग-अलग विभाग के चपत प्येम मोदी के जन्म दन पर हुआ मेगा वाक्सिनेशन अभियान में बिहार ने बनाया अर्रों IPL 2021 में दिखेगी बिहार के क्रिकिटर की गेंदबाजी अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी ख़बरों के उन्रस्तार दे IRCTC में दसवी पास के लिए काम करने का मौका यदि आप Indian Railway Catering and Tourism Corporation यानि IRCTC में काम करने के च्छा रखते हैं तो ये खबर आपके लिए है बहरा सरकार के रेल मंतुराले के अधीन टिकेटिंग, केटरिंग और टूरिजम सर्विस देने वाली सार्वजुनिक शेत्र की कंपनी IRCTC में अप्रेंटिश शिप के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंतृत किये गये हैं कंप्यूटर ऑपरेटर और प्रोग्रामिंग असिस्टेंट के तौर पर सो अप्रेंटिश शिप की रिखतिया निकाली गई है आवेदन के च्छिक उमिद्वार अप्रेंटिश शिप इंडिया.org पर ज़ा कर आवेदन कर सकते हैं ध्यान रहें इन पदों के लिए उमिद्वारों का केवल मैट्रिक पास होना अनिवार है पटना से तीन नई राज्यों के लिए शुरू होगी बस सेवा पटना से जल्ध ही वारानसी, राची और जमशेदपूर के लिए बसों का परिचालन शुरू होने वाला है मिली जानकारी के नुसार यह बस सेवा PPP मोड के तहट शुरू की जाएगी मिली जानकारी के नुसार सो नई बसों का परिचालन लोक नीजी भागिदारी के तहट शुरू होगा इसके लावा राजु के अंदर पतना से विभिने जुला मुख्यालेों के लिए भी नई बसे चलाई जाएंगे विहार राजुपत परिभान निगम जल्द इसके लिए टेंडर जारी करेगा टेंडर जारी होने के साथ ही इसके विस्तरित जानकारी दी जाएगी सबसे खास बात यह है कि पतना से वारानसी के लिए निगम की अभी कोई बस नहीं चल रही है वहीं राची और जमशेदपूर के लिए निगम द्वारा पहले से बसे चलाई जा रही थी जो कोरोना संक्रमन के कारण बंद कर दी गई थी लेकिन अब एक बार फिर से बसो का परेचालन शुरू होने वाला है निदिहास के बारे में जानने के लिए नहीं लगाने होंगे अलग-अलग विभाग के चकर बिहार राजे अभिलेखागार ने 1832 से 1916 तक बिहार जारखंड में ब्रिटिश हुकूमत के लिए विरोध के दस्तावेज को सारवचुने कर दिया है याने कि अब आपको 1857 के गदर या ब्रिटिश हुकूमत के खिलाव बिहार जारखंड में हुए विद्रोग के बारे में विस्तार से जानने के लिए यहां-बहां भटक ना नहीं पड़ेगा या थो आजादी के 75 साल पर मनाई जा रहे हैं अमरित महुतसाफ के मौके पर अभिलेखागार ने 121 दस्तावेजों की श्रिंखला ऑनलाइन प्रकाशित की है अब ये अभिलेखागार की वेबसाइट पर पढ़ने के लिए उपलब्ध है इतना ही नहीं इसमें अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ पटना के बिहार नाशनल कॉलेज के कनेक्शन को लेकर लिखा गया पत्र भी शामिल है बिहार के वेशाली जुले में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास वेशाली तीर्थ स्थल बिहार का वो धार्मिक स्थान है जोहां भग्मान महावीर का जन्म हुआ था वेशाली बिहार का एक छोटा सा जुला है जो की बौध जैन और हिंदो धर्म से संबंधित अन्याईयों के लिए एक तीर्थ स्थल के रूप में जाना जाता है माना जुआता है कि वेशाली का नाम महाभारत काल से संबंध रखता है जो की राजा विशाल के नाम पर रखा गया था इस्थान पर भगवान बुध ने अपने जीवन के कुछ पल व्यतीत किये थे जिसके तहट अगर आप बिहार आए तो वेशाली जुले का भ्रहमन ज़रूर करें पियम मोदी के जन्ग दिन पर हुए मेगा वाक्सिनेशन अभियान में बिहार ने बनाया रिकॉर्ड बिहार में पियम मोदी के जन्ग दिन पर बिहार समेत पुरे देश में मेगा वाक्सिनेशन अभियान की शिरुवात की गई थी जिसके तहट पुरे देश ने बढ़ चर कर वाक्सिनेशन अभियान का हिसा लिया खबर लिखे जाने तक कोविन पोर्टल पर दिये गए आंकडों के मुताबिक 21,10,604 टीके लगाए जा चुके हैं ये आंकडा किसी भी राज्य में हुए टीका करन से कही ज्यादा है वहें इस बाबत सीम नितीश ने भी अपना बयान जारी किया है जिसके तहट इस मौके पर उन्होंने कहा कि आज पीएम मोधी नरेंदर मोधी का जन्दने और इस मौके पर 30 लाख लोगों को कोरोना कटीका लगाने का लक्षे रखकर बिहार उनके प्रती सम्मान प्रकट कर रहा है सीम नितीश ने राज्यों को मुफ्त में कोरोना वाक्सीन मुहया कराने के लिए केंदर को भी बढ़ाई दी बिहार के कई जिलों में बारिश को ले करज़वारी क्या गया अलर्ट बिहार में मौनसून फिर से सक्रिय हुआ है जिसके कारण ही बीते दो दिनों से लगातार बारिश हो रही है राज्यो के विभिनहसों में अच्छी बारिश हुई तो वहीं आज भी मौसम विज्ञान केंद्र पटना की तरफ से संभावना जटाई गई है कि कई जिलो में हलकी से मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है पटना, गोपालगन, सिवान और सारन सहित कई जिलो में आज हलकी से मध्यम दर्जे की बारिश का पुरवानुमान मौसम विज्ञान केंद्र ने चारी किया है इसके अलावा बकसर, भुजपुर रोहतास और चंपारन के इलाके में भी बारिश के आजार हैं सुभे की शिर्वाथी करीब करीब पूरे राज्यों में बीते दिन बादलों के साथ हुई थी पड़ुसी राज्य उतर प्रदेश में फिलाल मौनसून खूब सक रिये और अच्छी बारिश भी हो रही है इसका थोड़ा अजर बिहार में भी देखने को मिल रहा है सारिट की बेटी ममता समेथ बिहार के दो चात्रों का हुआ राश्ट्रिय पुरसकार के लिए चैन मिटाओ अभियान मतदाता ज्यागरुता अभियान में बर्च्वर कर हमेशा हिस्सेदारी निभाने के लिए इस पुरसकार से नवाजा जाएगा इसके साथ ही इसमें बिहार से दो NSS क्यारेट के अंतिम रूप में चात्रों का चैन हुआ है आपकी जानकारी के लिए आपको पता दे NSS के शेत्र में बहतर कारे करने वाले क्यारेट को यह सरवोच समान दिया जाता है महीं पुरिवदेश पे 30 NSS स्वैम सेवकों का इस पुरसकार के लिए च्वैन हुआ है सिख्षक संगों ने TET और CTET पास सभी सिख्षकों को प्रधान सिख्षक बनाने की उठाई मांग बिहार सरकार ने जब से प्राथमिक विद्यालियों के लिए प्रधान सिख्षक और माधमिक विद्यालियों में प्रधानाध्यापक बहाली की कुल 45,892 पदों के लिए 9 शर्टे लागू की हैं उसके बाद से ही तमाम सिक्षक संग इसका बिरोध कर रहे हैं सिक्षकों ने इसके लिए साफ कहा है कि अनुभव की आधार पर नहीं मौका देने की मांग TET सिक्षक संग ने सरकार से की है संग ने मुख्य मंत्री और सिक्षा वभाक के अपर मुख्य साचिप को पत्र लिखा है जिसमें प्रधान सिक्षकों की बहाली में TET को अनिवारे करने का आगरे किया गया है बिहार में जल्धी इन सरकारी पदों पर निकलेगी 20,000 से अधिक भरती पीम मोदी के जल्ल दिन पर बीते दिन बिहार सरकार के स्वस्त मंत्री मंगल पांडे ने बड़ा ऐलान किया इस बावत उन्होंने कहा कि आने वाले समय में बिहार में 20,000 सरकारी नर्सों की पदों पर भरती की जाएगी इस बावत मंत्री ने आगे ये भी बताया कि बिहार में 10,000 रेगिलर 8,000 से अधिक संविदा पदों पर भरती प्रक्रिया शुरू की जाएगी उन्होंने आगे कहा कि बिहार में कोरोना वाइरस काबू में है लेकिन फिर भी बिहार सरकार सतर्क मोड में आने वाले समय को ध्यान में रखते वे स्वास्व भाग जल्द ही नर्स के पदों पर आवेदन की मांग कर रही है वहीं इस महीने के अंतक पाच करोड़ पच्छास जार से ज्यादा टीका करन का लक्षव बिहार के पार करने की बात भी उन्होंने कही है इसके साथ ही मंगल पांडे ने मीडिया से बाच्चीत करते वे ये भी कहा कि बिहार में दो मेडिकल कॉलेज खोलने की प्रोक्रिया जल्ब शुरू होगी पंच्वाय चुनाव में मददान और मदगंदा में होगी वेब कास्टिंग पंच्वाय चुनाव की तैयारी बिहार में लगातार जारी है सिबी चुनाव को लेकर एक और बड़ी जानकारी निकल कर केस सामने आई है जिसके तहट पंच्वाय चुनाव में गडबडी को रोकने के लिए अब आयोग ने जुला प्रसाशन को मतगंदान की वेब कास्टिंग कराने का देश दिया है हालाकि ये नियम अभी कितने बूथों पर होगा इसको इस पश्ट नहीं किया गया है लेकिन जुला प्रसाशन एंड्रोइड मोबाइल के सहारे सभी बूथों से वेब कास्टिंग कराने की तयारी में जुटा है अगर सभी बूथों पर वेब कास्टिंग अनिवारे हुई तो Android Mobile के सारे वेब कास्टिंग कराने का प्रयास किया जाएगा आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि पंचाया चुनाव को लेकर जुला में अभी 18 कोशांग कारे रथ है स्कूलों में अतिरिक्ट क्लास्रूम निर्मान के सिक्षा विवस्था में हो सकता है सुधार सूबे के 1400, 83 स्कूलों में 2750 अतरिक्त क्लास्रूम के दर्मान और 2950 माधमिक और उच्माधमिक विद्यालियों में उपसकरों की खरीदारी के लिए राश्री जारी की गई है क्योंकि हाल ही में विध्यालियों में सिक्षचों की नियूख्ती और क्लास्रूम बनाने का फ्यस्ला लिया गया था हालाकि ज़यंकारों की मान completed राजसरकार का इक फ्यसला बिहार के सिक्षक नियोजन में धांदली का हुआ खुलासा सिक्षक बनने के लिए मांगे गए इतने लाख बिहार में इन दिनों सिक्षक नियोजन की प्रक्रिया चल रही है हालाकि इन सब के बीच बीते दिन बिहार में सिक्षक नियोजन में बड़ी धांदली का खुलासा हुआ है यह घटना बिहार के मध्यपुरा जुले की है जहां पर आडियो एक तेजी से बारल हो रहा है सिक्षा पदाधिकारी का दावा है कि नीचे से उपर तक टाइट सेटिंग है बीडियो से लेकर मुख्यमंत्री कारियाले तक मानेश है आडियो वाइरल होने के बाद जिला के प्रशास्तिक महकमे में अब हर कंप मच गया है आडियो 2021 में दिखेगी बिहार के क्रिकेटर की गेंदबाजी जल्दी आडियो 2021 की शुरुबात होने वाली है ऐसे में बिहार के लिए गौरवानवित करने की बात इसलिए है क्योंकि आगामी IPL में रोहतास के बड़ी गाउन निवासी आकाश्टीप इस साल नजर आने वाले है जिसके तेहत आकाश्टीप तूसरे चरण में रॉयल च्यलेंजर्स बैंगलोरो की तरफ से खेलेंगे क्योंकि आगामी IPL में विराट कोहली की टीम में घायल खिलारियों के कारण पाच परिवर्दन किये गये है जिसमें चार विदेश्टी खिलारियों के साथ एक भात एक खिलारी आकाश्टीप को जोगे मिली है ATM fraud मामले में पतना का भी आया नाम NCRB की रिपोर्ट में हुआ खुलासा ATM से धोखाधरी मामले में बिहार की रासधानी पतना का स्थान तीसरे नंबर पर है हैरान करने वाली बात ये है कि पतना कोई हस्थान मेट्रोपॉलिटन शहर मुंबई हैदराबाद के बात मेरा है आक्रो के अनुसार पतना में इस तरह के 86 मामले आईटी आक्र के तहट दर्श के गए है वहीं LCRB के आक्रो के अनुसार बिहार में ATM फ्रॉड के 642 मामले सामने आए है इसके अलावा ओनलाइन बैंकिंग फ्रॉड के 105 मामले और OTP फ्रॉड के 8 मामले विभिन थानों में दर्श के गए हाला कि राहत की बात यह है कि बीते साल के मुकाबले राचु में आर्थिक अपराद के ग्राफ में कमी आई है वर्ष 2018 में आर्थिक अपराद में 1264 मामले वही वर्ष 2019 में अपराद की संख्या बढ़कर 1535 और 2020 में ग्राफ किरकर 3 साल में न्यूंतम सर 1017 पर पहुँच किया है रामविलास पासवान को भारत रत्न दिलवा कर ही मानेगी लोचपा स्वर्गिय रामविलास पासवान की बर्खी हाली में मनाई गे थी इस समय लोचपा समेथ विपक्षी दलों ने स्वर्गिय रामविलास पासवान को भारत रत्न से नवाजने की मांगी थी हाला कि सरकार ने इस मामले में अब तक कोई रियाक्शन नहीं दिया है इसे बीच अब लोचपा ने एक बार फिर से रामविलास पासवान को भारत रत्म से नवाजने की मांग की है जिसके तहट लोचपा ने पीयम मोदी और सीयम नितीश को पत्र जारी किया है लोचपा प्रवक्ता चंदन सिंग ने बताया कि लोगजुन शक्ती पार्टी की तरफ से प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी और बिहार के मुख्य मंतरी नितीश कुमार को पत्र लिख कर मांग की गई है कि पदम भूशन दिवंगत रामविलास पासवान को भारत रत्म से भाशा में होने वाली है जिसके तहट अब नए सत्र में अडमिशन देने वाले चात्रों के पास इसका विकल्प होगा जो इसके बाद ही हिंदी माध्यम से अभियंतरन की पढ़ाई शुरू करने वाला देश का पहला संस्थान एनाईटी पढ़ना बन जाएगा इसी के कि संसान ने बीटे कोर्स के पहले सेमेस्टर 2020-22 से ही हिंदी में पढ़ाई की विवस्ता लागू करने का दिर्ण लिया है इसको लेकर उन्हाने आगे बताया कि नई सीक्षानिती के अनुरूप पाठिकरम को तयार किया जा रहा है आने वाले समय में अन्य छेत्रिय भाशा में भी पढ़ाई शुरू की जाएगी के बुनकरो और कलाकारो द्वारा बनाई गई चीजे देश दुनिया में जाए हमें ये मन्शा लेकर चलना है बिहार के मुख्यमंत्रि नितिश कुमार का संकल्प है कि कला शिल्प और पारंपरिक उद्योग जो की बिहार की पहचान है उसका संदेश पूरे देश में जाना जा रही है हलाकि इन सब के बीच लोजपासांसत प्रिंस राज के अग्रिम जमानत को लेकर जानकारी सामने आई है जिसके तहट अब ये फैसला 20 सितंबर को होगा क्या थो अपने उपर लगे इल्जाम के बीच इसके लिए उन्होंने कोट में अग्रिम जमानत के लिए या बायत करता कि दावे के तहट आपत्री जनक कॉंटेंट वाले वीडियो को बरामत करने के लिए प्रिंस को हिरासत में लेने की जरूरत है जिस पर कोट ने फैसला अब सुरक्षित रख लिया है अशोक चोधरी ने बांधे ललन सिंग की तारीफों के पुल इन दिनों जदियों के रास्ट्री अध्यक्ष ललन सिंग जदियों को मजबूत बनाने में लगे हुए हैं हलाकि इन सब के बीच बिहार सरकार के मंत्री अशोक चौधरी ने बीते दिन उनकी खूब तारिफ की जिसके तहट उन्होंने कहा कि पार्टी को और धारदार बनाने के लिए रास्ट्रिय अध्यक्ष अपने तरीके से फैसले ले रहे हैं जोहरखंड में प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं नौर्थीस्ट में कमीटी बनी हैं साथी किस तरह पार्टी को आगे बढ़ाया जाए इसको लेकर रास्ट्रिय अध्यक्ष ललन सिंग काम कर रहे हैं गया थो ये बाते जोंदादल युनाइटेड में ललन सिंग के द्वारा दो दिवसिय बुलाई गई बैठक में कही गई हैं बेरोजगारी को लेकर तेजस्वी ने किया सरकार का घेरा जो हाई तरफ सरकार में शामिल पार्टी आंपिये मोदी का जन्म दिन बीते दिन बना रहे थी वहीं वेपक्षवी दल बीते दिन को बेरोजगारी दिवस के रूप में बना रहे थे कि मूल मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए समाज में दरार और दरार पैदा की जाए हैश्टाग बेरोजगारी चुराग ने उपचिनाव के लिए ठोका दाओ चुराग पास्वान की पार्टे इंदरों काफी मुश्किलों का सामना कर रही है जहाँ चुराग की लोचपा अपना वर्चस्व बचाने में लगी हुई है यह कारण है कि चुराग ने अब भाजपा, जदियू और कॉंग्रिस के साथ-साथ राज़त को भी उपचिनाव में दावठो कर चौका दिया है इसको लेकर बीते दिन चुराग ने कहा कि विधान सभा की दो सीट तारापुर और कुशेश्वर स्थान पर होने वाले उपचिनाव में लोचपा भी हाँ था आजमाईगी आपको बता दे बिहार विधान सभा की दो सीटों पर उपचिनाव होने है तारापुर से मेवालाग चौधरी और कुशेश्वर स्थान से सची भूशन हजारी विजय रहे थे दोनों विधायक और समय दुनिया को अलविधा कह चुके थे इलेक्शन का अभी एलान नहीं हुआ है मगर राजुनेतिक दलों ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है जदियों और राज़त के बाद अब लोचपा के मैदान में उतरने से चुनाव में नया मोर आनिक यब उमीद भी जटाई जा रही है भारत के भिहास में आज की तारीक कई कार्णों से दैच रास्त्रे सुरक्षा धिमियम 1947 को आज के दिन पारित हुआ था पहली महिला पाइलट ने 1986 में बंबई से गोजा के बीच उड़ान आज के दिन भरी सूशा प्रदेगी की शेत्र की कंपनी HCL के संसापक अध्यक्ष शिब नायर को 2009 में ब्रिटेन के Trade and Investment Business Person of the Year अवार्ट से सम्मानित किया गया भारत ने लदाक शेत्र में अपनी एक और हवाई पट्टी आज के दिन खोली शोबना भारती एच्टी मीडिया की अधियक्ष न्योग तो 2008 में आज के दिन में थी भारत रत्र सम्मानित स्वतंतिता से नानी समाज सेवी और सिक्षा शास्त्री भगवान दास काने दन 1958 में आज युके दिन हुआ था केंदर सरकार ने दी महिंदर सिंग धोनी को बड़ी जिमदारी भारते टीम के पुर्फ कप्तान महिंदर सिंग धोनी ने भले ही क्रिकट के सभी फॉर्माट से सन्यास का अईलान कर दिया है लेकिन अब केंदर सरकार ने क्याप्टन कूल को बड़ी जिमदारी दी है जिसके धैद रास्ट्रे क्याड़ेट कोर को लेकर रक्षा मंत्रवाले की तरफ से गठित 15 सदस्यों वाली कमीटी में भारते क्रिकेट टीम के पुर्फ कप्तान महिंदर सिंग धोनी भी शामिल किये गया है रक्षा मंत्रवाले ने NCC को पहले से और अधिक प्रासांगिक बनाने के लिए उसकी व्यापक समिक्षा के लिए इस कमीटी का गठन किया है ग्या थो इस कमीटी में महिंदर सिंग्धोनी के साथ साथ आनंद महिंदरा को भी शामिल किया गया है भारत को ग्लोबल इंडेक्स पर मिली अब तक की हाइस्ट फिक्स डाउनलोडिंग स्पीड मॉबाइल और ब्रॉडबान नेट्वर्क इंटेलिजन्स टेस्टिंग अप्लिकेशन और समंधित तकनीकों में ग्लोबल लीडर ओगला ने अगस्ट 2021 के लिए अपने स्पीड टेस्ट ग्लोबल इंडेक्स पर अबडेट जारी किया है आंकडो के नुसार भारत ने अगस्ट के महीने में 62.45 Mbps की एवरेट स्पीड हासिल की है और ओवरॉल फिक्स ब्राडबांड डाउनलोड स्पीड में अपनी ट्राजेक्टरी ग्रोथ को बनाए रखा है जो की ग्लोबल इंडेक्स रिपोर्ट पर देश ने अब तक का सबसे ज्यादा बताये गया है अब आईए जो आते हैं सराफा बाजार और पिट्रोल डीजर के क्या थे भाव अगर हम सराफा बाजार की बाजार की बात करें तो सोनी का भाव 17 सितंबर को 22 कैरेट के लिए प्रती 10 ग्राम 44,570 रुपे था इसके साथ ही 24 कैरेट के लिए प्रती 10 ग्राम 47,720 रुपे था इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रती किलो 62,000 रुपे था आपका बहुत बहुत धनिवाद आप में से जी न्यूजर का कमेंट है में अच्छा लगा है आपके नुसार महेंदर सिंग धोनी को रक्षा मंतराले की तरफ से गठित 15 सदस्ये वाली कमीटी में शामिल करने का केंदर सरकार का फैसला सही है या नहीं अपने जवाब हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अब्रेटेड रहने के लिए हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दबारा ना भूलें